Himachal प्रदेश में क्रिप्टो करेंसी फ्रॉड हुआ है और ये बड़े स्तर पर हुआ है। पुलिस इसमें लगातार कार्रवाई कर रही है और आज Himachal हाईकोर्ट में स्टेटस रिपोर्ट भी पुलिस की तरफ से दायर की गई है और इसी विषय पर बातचीत के लिए Khabrain Abhi Tak के साथ मौजूद हैं डीजीपी Himachal संजय कुंडू। इन्हीं से बातचीत करेंगे। सर, एक बड़ा फ्रॉड हुआ है, कार्रवाई भी लगातार हो रही है, एसआईटी भी गठित हुई है, आज स्टेटस रिपोर्ट आपने दाखिल की है, क्या उसमें बातें हैं और अब तक कार्रवाई कहाँ तक पहुँची है?
देखिए, ऐसा है कि आज हमने माननीय हाई कोर्ट में अपनी स्टेटस रिपोर्ट फाइल की। उसमें ये बताया कि ये क्राइम इतना बड़ा स्कैम था क्या, फिर हमने क्या किया, आगे क्या करने वाले हैं और किस किस को हम आ, मदद मांग रहे हैं। तो कुल मिला के हमारी स्टेटस रिपोर्ट से माननीय हाई कोर्ट बहुत खुश था। आज नौ लोगों ने एंटिसिपेटरी अप्लाई की थी, एंटिसिपेटरी उनको मिली नहीं, लेकिन हमको ये डायरेक्शन थी कि अगर आपको इनके खिलाफ एविडेंस मिलता है तो सात दिन का अरेस्ट का नोटिस दे के फिर इनको आप अरेस्ट कर सकते हैं। आ, कुल मिला के देखिए ऐसा है कि जब ये विषय आया तब इतना बड़ा जाल लगता नहीं था और जैसे जैसे ये जाल खुला है, ये बहुत बड़ा जाल, मेरे को लगता है कि Himachal के इतिहास में इतना बड़ा क्राइम और इतना बड़ा स्कैम कभी नहीं हुआ। इसमें करीब ढाई हज़ार करोड़ की इन्वेस्टमेंट है और 500 करोड़ की देनदारी है। लेकिन हमारी एसआईटी जो श्री अभिषेक दुल्लर के अध्यक्षता में स्थापित की थी, उन्होंने बहुत फौरी तौर पे काम किया और अच्छा काम किया। सबसे अच्छी बात यह थी कि इस वेबसाइट जो थी इसको हम क्रैक कर पाए। इससे ये पता लगा कि ढाई लाख आईडीज़ थे और एक लाख के करीब इन्वेस्टर्स थे और इसमें जो किंग पिन्स हैं, चार में से तीन हमने अरेस्ट कर दिए और नेक्स्ट लेवल के भी हमने टोटल लोग अरेस्ट करने की प्रक्रिया चली हुई है। आज दिन तक हमने 18 लोग इसमें अरेस्ट किए हैं। आशा करते हैं कि जो बाकी जो जिनकी प्रॉफिट टेकिंग या देनदारी दो करोड़ से ज़्यादा है, उनको भी हम जल्दी अरेस्ट कर लेंगे।
सर, कितनी बड़ी इन्वॉल्वमेंट आपको लग रही है और कैसे ये शुरुआत हुई और लोग इसके झांसे में आ गए? एक जो मुख्य सरगना है वो विदेश भी फरार हो गया है, अब उसको कैसे वापस लाया जाएगा?
देखिए, ऐसा है, ये जो किंग पिन्स थे पहले मल्टी लेवल मार्केटिंग में काम करते थे। मल्टी लेवल मार्केटिंग है कि पेड़ की तरह, ट्रीट की तरह होता है, लेफ्ट साइड राइट साइड। एक एजेंट अपने नीचे दो एजेंट बनाता है, जैसे एमवेज है, कई फार्मास्यूटिकल है, कई दूसरी चीज़ें हैं, वो मल्टी लेवल मार्केटिंग की होती है। लेकिन इन्होंने इनमें से कुछ फिर साइबर के भी एक्सपर्ट हो गए, तो क्रिप्टो करेंसी का इन्होंने फिर मल्टी लेवल मार्केटिंग शुरू किया। एक इन्होंने डिसीट और फ्रॉड का एक वेब क्रिएट किया। ऐसा इन्होंने सबको एहसास दिलाया कि अगर आप इसमें इन्वेस्ट करोगे तो एक साल में आपके पैसे दुगने हो जाएंगे। शुरू शुरू में ऐसी पॉन्जी स्कीम्स में क्या होता है, शुरू शुरू में आप लोगों को पैसा देते हो, लेकिन एक दिन तो ये सस्टेनेबल नहीं होगा। जो क्रिप्टो करेंसी है ना तो सरकार से गारंटीड है, ना रिजर्व बैंक से गारंटीड है, ना इनको कोई रिजर्व बैंक या सीबी से कोई लाइसेंस मिला था। लोग इनके झांसे में आते गए। शुरू शुरू में इन्होंने काफ़ी हाई रिटर्न्स दिए, तो धीरे धीरे करके इनकी जो सदस्यता है बहुत ज़्यादा हो गई।
और इन्होंने टारगेट किए ऐसे लोग जिनको फोर लेन से या जो लैंड कंपनसेशन से कोई बम्पर पैसा मिला है। साथ ही साथ सरकारी जो कर्मचारी अधिकारी हैं, इनके पास भी काफ़ी पैसा होता है, उनको इन्होंने टारगेट किया। कुछ देर के बाद हमको देखने में आया है कि जो सरकारी कर्मचारी अधिकारी खुद ही इनके एजेंट बन गए और क्योंकि इतना ज़्यादा इनको प्रॉफिट में मज़ा आने लग गया कि ऐसे लोग फिर इन्वेस्ट करने लगे। आपकी जानकारी के लिए कुछ मेरे को लगता है कि दो हमारे पुलिस कांस्टेबल्स वीआरएस भी लिया उन्होंने, जो साइबर और crypto और सीसीटीएनएस में एक्सपर्ट थे, उन्होंने काफ़ी बड़ा काम किया। लेकिन मैं आपके माध्यम से जनता को ये आश्वस्त करना चाहता हूँ कि इसमें जितने भी इन्वॉल्व होंगे बड़े लोग, सबको हम गिरफ्तार करेंगे और कानून के मतलब हिसाब से प्रक्रिया करेंगे।
सर, जिस तरह से देखा गया कि बैंकिंग प्रणाली को भी धत्ता बता दिया गया, टैक्सेशन सिस्टम भी फेल हो गया इस पूरे crypto scam के पीछे, क्या इस एंगल से भी जांच हो रही है या केंद्रीय एजेंसियों की भी मदद इसमें ली जा रही है?
देखिए, मैंने जो केंद्रीय एजेंसीज हैं इनके हेड को लिखा है कि इतना बड़ा स्कैम हुआ, ये इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ से कैसे अछूता रह गया, उनके संज्ञान में कैसे नहीं आया और इतना बड़ा ट्रांजैक्शन हुआ, क्योंकि तो बैंक से ट्रांजैक्ट करते थे। अगर बैंक में अगर आप पचास हज़ार रुपये भी जमा करो या विड्रॉ करो तो आपको कुछ देना पड़ता है। ये ढाई हज़ार करोड़ का ट्रांजैक्शन हो गया, कैसे बैंक को नहीं पता लगा? ये तो एक इन्वेस्टिगेट या इंक्वायरी करने की बात है और इसको, इस लूप होल को प्लग करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि नहीं तो आज तो ये हुआ आ, हमारा जो crypto करेंसी कल की कोई और आ जाएगा।
सर, जो आरोपी हैं उनकी संपत्ति को फ्रीज़ करने का दौर चला है, कितनी संपत्तियां फ्रीज़ हुई हैं और इसके साथ साथ क्या जिन लोगों ने पैसा डुबो दिया है वो उनको उम्मीद हो सकती है या वो उम्मीद करें कि उनका पैसा वापस भी आ सकता है?
देखिए, इस पहले प्रश्न का तो उत्तर यह है कि करीब आज दिन तक बारह करोड़ की प्रॉपर्टी फ्रीज हुई है। पिछले कल ही जो किंग पिन है, main king pin Subhash Sharma, उसकी तीन करोड़ की प्रॉपर्टी फ्रीज हुई है, जिसमें जीरकपुर और मंडी में उसकी प्रॉपर्टी है। ऐसा हुआ जब से ये एसआईटी बनी और कंप्लेंट्स आने लगी, एक थोड़ा सा डिसिप्लिन हो गया इसमें, तो काफ़ी लोगों को जो जिन्होंने इन्वेस्ट कराया था उन्होंने काफ़ी पैसा दे दिया है। मेरे को ये जानकारी है कि आज दिन तक 80 प्रतिशत के करीब जो पेमेंट्स है वो हो गई हैं, not with standing that उसको छोड़ के, लेकिन जिन्होंने जो किंग पिन्स और जैसे मैंने बताया सत्तर से अस्सी लोग जिन्होंने दो करोड़ से ज़्यादा कमाया है इसमें, उनको तो हम गिरफ्तार करेंगे ही।
सर, लास्ट सवाल है, लोगों से क्या अपील करेंगे निकट भविष्य में भी इस तरह के केसेस ना आए या ऐसा कोई स्कैम होता है या कोई झांसे देने की कोशिश करते हैं तो लोगों को कैसे अवेयर रहना होगा?
देखिए, ऐसा है कि माननीय उप मुख्यमंत्री जी ने, माननीय रेवेन्यू मिनिस्टर ने भी लोगों को बताया, अगवा किया है कि ऐसी स्कीम्स में ना आए और जहां लैंड कंपनसेशन का बहुत ज़्यादा पैसा मिलता है या जिसको रिटायरमेंट पे जीपीएफ मिलता है, ग्रेचुइटी मिलती है, बड़े बेनिफिट्स मिलते हैं, वो इन झांसे में ना आए। और जो आ, सरकार द्वारा स्थापित बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं जिनकी मान्यता है, जिनको लाइसेंस है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया सेबी से, उन्हीं में इन्वेस्ट करें, क्योंकि ये जो अनरेगुलेटेड डिपॉजिट्स होते हैं, ऐसी जो संस्थाएं होती है जिनको लाइसेंस नहीं है, वो डिपॉजिट्स लेते हैं लोगों का। कुछ देर के बाद देखने में आया है कि लोगों का पैसा डूब जाता है। हालांकि वो बहुत ज़्यादा रिटर्न्स, मुनाफा जो है वो गारंटी करते हैं, लेकिन ऐसा ज़्यादा सस्टेनेबल हो नहीं पाता। तो मेरी आम जनता से अपील यह है कि अपना परिश्रम का पैसा, हार्ड एंड मनी जो है, इसमें ना लगाएं और जो गवर्नमेंट बैंक्स हैं, गवर्नमेंट स्कीम्स हैं या जो शेड्यूल बैंक्स हैं, शेड्यूल स्कीम्स हैं, उसी में लगाएं।
बिल्कुल, ये थे डीजीपी Himachal संजय कुंडू और इन्होंने कहा कि स्टेटस रिपोर्ट आज दाखिल की गई है, उसे हाईकोर्ट ने अप्रिशिएट भी किया है और कार्रवाई बताई गई है कि अब तक क्या-क्या उसमें हुआ है। इन्होंने लोगों से अब अपील की है कि आप अब आने वाले समय में ऐसी किसी भी स्कीम में इन्वेस्ट ना करें जिस जिसको लेकर कोई परमिशन ना हो और उसमें फ्रॉड हो सकता है, और जो भारत सरकार से जिस चीज़ की परमिशन है जिसमें इन्वेस्ट करने के लिए, केवल उन्हीं में ही इन्वेस्ट करें। वीडियो जर्नलिस्ट अंकुर के साथ प्रदीप ठाकुर, शिमला।